नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर साक्षी स्वागत करती हूँ आपका प्रावी प्रेगनेंसी सीरीज में। आज हम बात करना चाहेंगे प्रेगनेंसी के पहले 3 महीने यानी फर्स्ट ट्राइमेस्टर में कितने Ultrasounds की ज़रूरत होती है। देखा गया है कि लोगों को लगता है कि प्रेगनेंसी आ गई है तो अब हम सीधे 3 महीने बाद जब पेट निकलने लगेगा तब डॉक्टर के पास जाएंगे। आज की मॉडर्न ऑब्स्टेट्रिक्स, आज के ज़माने में ऐसा करना उचित नहीं होता है। अल्ट्रासाउंड बिल्कुल भी आपके होने वाले बच्चे को कोई खतरा नहीं करेंगे, लेकिन आपकी प्रेगनेंसी सही से जा रही है इस बात का अंदाज़ा ज़रूर लग जाता है। तो सबसे पहला अल्ट्रासाउंड जो ज़रूरी होता है प्रेगनेंसी में वो होता है early pregnancy scan. Early pregnancy scan जो कि प्रेगनेंसी के 6ठे से 8वें हफ्ते यानी प्रेगनेंसी जब 1.5 से 2 महीने की होती है तब किया जाता है। अक्सर ये अल्ट्रासाउंड नीचे योनि से यानी ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड किया जाता है ताकि सही से बच्चे की हार्ट बीट का अंदाज़ा लग सके। इस अल्ट्रासाउंड के कई फायदे होते हैं। सबसे पहले तो ये बताता है कि प्रेगनेंसी है, दूसरा प्रेगनेंसी सही जगह पर है यानी बच्चेदानी में ही है, तीसरा क्या प्रेगनेंसी का समय कितना हो चुका है, क्योंकि कुछ महिलाओं को समय पे महीना नहीं आता तो उन्हें अपना प्रेगनेंसी की डेट्स का पता ही नहीं चलता है। चौथा, क्या प्रेगनेंसी में कोई दिक्कत तो नहीं है। पांचवा, प्रेगनेंसी सिंगल ही है, कहीं जुड़वा बच्चे तो नहीं है। इन सब बातों का अंदाजा इस एक अल्ट्रासाउंड से लग जाता है। और साथ ही साथ अवर नाल कहीं नीचे की तरफ तो नहीं दिख रही है, क्योंकि कुछ महिलाओं को बार बार ब्लीडिंग या स्पॉटिंग हो रही होती है। अगर ये अल्ट्रासाउंड सही है, सब कुछ इसमें सही है, तो अगला अल्ट्रासाउंड जिसकी रिक्वायरमेंट होती है वो होती है 11 से 13 हफ्ते की, जो कि बहुत ज़रूरी अल्ट्रासाउंड है जिसे हम कहते हैं NT-NB scan. इस अल्ट्रासाउंड से ये देखा जाता है कि बच्चे की नाक और बच्चे की गर्दन की मोटाई यानी न्यूकल थिकनेस वो सही है या नहीं है। सिर्फ इस एक अल्ट्रासाउंड से ही हम डाउन सिंड्रोम जैसी कंडीशन के बारे में पहले से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक अल्ट्रासाउंड जो होता है NT-NB scan, इसमें ये एक और बात पता चल जाती है कि प्रेगनेंसी कैसे आगे बढ़ रही है, उसमें कोई और समस्या तो नहीं आ रही है। और साथ ही साथ इसके अल्ट्रासाउंड से हमें ये भी अंदाज़ा लग सकता है कि आगे चल के कहीं माँ को बीपी की शिकायत तो नहीं होगी, और अगर इसका कोई रिस्क होता है तो डॉक्टर वहीं से कुछ दवाइयाँ शुरू कर देते हैं ताकि ऐसी कोई और विपदा आगे आगे ना आ सके।
अगर पहले अल्ट्रासाउंड यानी फर्स्ट ट्राइमेस्टर स्कैन यानी टीवीएस स्कैन में सब कुछ सही रहता है तो आगे के अल्ट्रासाउंड जो होते हैं वो महीने महीने में भी किए जा सकते हैं। अगर पहले ही अल्ट्रासाउंड में कहीं कुछ कमी या ऊपर नीचे दिखाई देता है या महिला को कोई और दिक्कत होती है तो उसके हिसाब से हो सकता है कि अल्ट्रासाउंड 2 हफ्ते में दोबारा कराया जा सके। लोगों को लगता है कि अल्ट्रासाउंड बार बार होने से, उसकी रेज से बच्चे जो बन रहा है उसे कुछ दिक्कत आएगी, पर अल्ट्रासाउंड प्रेगनेंसी में सेफ होते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिए, जैसे ही प्रेगनेंसी पता चले सबसे पहला अल्ट्रासाउंड 1.5 से 2 महीने के बीच में कराएं और उसके बाद एक बहुत ज़रूरी अल्ट्रासाउंड होता है NTNB scan, जो कि 11 से लेकर 13 हफ्ते की प्रेगनेंसी में होता है। ये भी कराना बहुत ज़रूरी होता है। आपकी प्रेगनेंसी सही से जाए इसके लिए ये अल्ट्रासाउंड बहुत ज़रूरी हैं। अगर आपको अपनी प्रेगनेंसी से रिलेटेड किसी भी तरीके का कोई सवाल है तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।